हलो फ्रेंड स्वालगार एक बार फिर आपके हमारे चैनल मैसान स्टार्डस में बॉलिवड फिल्म इंटेसे से जुड़ी एक और वीडियो लेके एक बार फिर आप वीवर्स की खिबत में हाजिर रहा हो को सिंधरी बिहार इंडिया में पैदा हुई और वो बॉलिवड फिल्म इंडेस्ट्री में एजन एक्रिस पहचाने जाती हैं और इसके इलाव वो एक मॉडल और बेहतरी डांसर भी हैं मेनाक्षी शिषादरी ने हिंदी के इलावा तामिज और तेल्वी लेंविज की मूवी अगाज किया लेकिन उन्ने कामयावी मिली जेकी शिरॉफ स्टारल मूवी जो 1983 में रिवी धी फिल्म का नाम था हीरो इससे उन्हें बॉलिवड फिल्म इंडिस्ट्री में बहुत नाम और मुकाब मिलना शूरू हुआ As an actress, मिनाक्षी शिशादरी की अगर करियर best movies की बात करें तो उन में शामिल हैं Hero, Hoshyar, आंधी तूफान, शेहनशा, घायल, दामनी और घातक वगेर उनकी करियर best movies में शामिल हैं तो इवर आज की इस वीडियो में हम बोलिवुट की famous talented actress मिनाक्षी शिशादरी का complete box office career analyze करने जा रहे हैं और उनकी रभीत होने वाली तमाम movies की detail box office collection और box office करने movies का result क्या रहा ये तमाम दसीटात आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ अमीद करता हूँ कि हमारी आज के वीडियो भी आप वीवर्स को पसंद आएगा अगर हमारी आज की कोशिश आप वीवर्स को पसंद आती है तो हमारे वीडियो को like जरूर कीजेगा क्यूंकि आपके likes ही हमारी असल learning है तो चले हैं फ्रेंड शुरू करते हैं हम अपना आज के ये वीडियो तो यह वह मिनाक्षी शिजाज़ी की बॉलिवूड फिल्म इंडेस्री में डेबी मुवी का नाम था पेंटर बाबू और इस इनको डारेक किया था अशोक ने फिल्म की लीड कास में मिनाक्षी और राजीव को स्वामी शामिल थे और कलेक्शन के हिसाब से 1983 में रिलीज होने वाली पेंटर बाबू एक फ्लाफ फिल्म करा दी गई थी 16 इसमर 1983 को रिलीज होने वाली मुवी हीरो इस फिल्म को डारेक किया था सुवाज गई ने उफिल्म की लीड कास में जेकी श्रोफ और मिनाक्षी शमी कपूर शामिल थे और ये जेकी श्रोफ की बॉलिवूड फिल्म इंडेस्टरी की डेबियू मुवी थी फिल्म का बज़ेट था 2 करोड इंडे में कलेक्शन वे 6 करोड 25 लेक्स और फिल्म के ओवर वार ग्रोस कलेक्शन थे 13 करोड और कलेक्शन के हिसाब से हीरो एक ब्लॉग बस्टर फिल्म करार दी गई थी 1983 को रिलीज होने वाली मुवी दो गुलाब इस फिल्म को डारिक किया था दोराई नेयो फिल्म की लीड कास में वीजी अरोरा, राजेश बेदी और मिनाच्छी शिशादरी शामिल थे और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म फ्लॉप करार दी गई थी 1984 को रिलीज होने वाली मुवी लव मेरिज इस फिल्म को डारिक किया था मेरल कुमार नेयो फिल्म की लीड दास में अनिल कपूर, मीनाच्छी शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म भी फ्लॉप करार दी गई थी 9 जनवरी 1985 को रिलीज होने वाली मुवी होश यार इस फिल्म को डारिक किया था के रगु इंडरा राव ने ओफिल्म की लीड दास में शामिल से जेतिंदर जिया परादा शदरो गंसेना और मीनाच्छी शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से होश यार एक हिट फिल्म करार दी गई थी 22 मार्च 1985 को रिलीज होने वाली मुवी आंधी तूफान इस फिल्म को डारिक किया था बीस उभाज ने ओफिल्म की लीड गास में शामिल से शेशी कपूर हिमा मालनी शत्रो गंसेना मेतन जगवादी और मिनाच्छी शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से आंध दो अगस 1985 को रिलीज होने वाली मुवी महा शक्तिमान इस फिल्म को डारिक किया था स्वामी वी एस आर में और फिल्म की लीड गास में राज बबार मिनाच्छी और किम शामिल दे और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म भी फ्लॉप करार दी गई थी 11 अक्तूबर 1985 को रिलीज होने वाली मुवी मेरी जंग इस उनको डारिक किया था सुभाज गई ने और फिल्म की लीड गास में अनिल कपूर मिनाच्छी और नोतन शामिल दे और कलेक्शन के हिसाब से फिल्म हेट करार दी गई थी 13 अक्तूबर 1985 को रिलीज होने वाली मुवी लवर बॉई इस फिल्म को डारिक किया था शामों मिखर्ची ने और फिल्म की लीड कास में राजीव कपूर मीनाच्छी और अनिता राज शामिल थे और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म भी फ्लॉप करार दी गई थी 29 अक्तूबर 1985 को रिलीज होने वाली मुवी आवारा बाप इस फिल्म को डारिक किया था सोहन लाल कुमर ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे राजेश करना मीनाच्छी शिशादरी और रजन सिपी और मादूरी डिक्शिट सामिल थे और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल साथ फरवरी 1986 को रिलीज होने वाली मुवी दिल वाला इस फिल्म को डारिक किया था कि मुर्ली मोहन रावने आव इसकी लीड दास में शामिल थे मिसंट रगवती समीता बाडल और मीनाच्छी शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से दिल वाला एक सुपर हिट फिल्म करा द किया था क्रांटी पुमार ने और फिल्म की लीड गास में शामिल थे शेशी कपूर मीनाच्छी शादरी शेमिला टाइगोर और माधूरी डिक्षिट और ये फिल्म करा दी गई थी 1987 में रिलीज होने वाली मुवी मा बेटी फिल्म को डारिक गयता काल पतारू ने और फिल्म की लीड गास में शामिल थे शेशी कपूर शेमिला टाइगोर और मीनाच्छी और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म भी फ्लॉप करार दी गई थी 15 अकस 1986 को रिलीज होने वाली मुवी अल्ला रखा इस फिल्म को डारिक कियता केदन डिसाई ने ओफिल्म की लीड गास में शामिल थे जेकी श्रॉफ, दिंबल कबाडियम, मीनाच्छी, शमी कपूर और वाईदा रहमान और कलेक्शन के हिसाब से अल्ला रखा एक एफिल्म फिल्म करार दी गई थी 10 अप्रेल फिल्म के बर्ड वाट कलेक्शन थे 9 करोड 26 लेक्श और कलेक्शन के हिसाब से डगेच एक हिट फिल्म करार दी गई थी 18 जून 1987 को रिलीज होने वाली मूवी सत्य में विज्जेते फिल्म को डारी किया था राज इंजेपी ने और फिल्म की लीड गास में शामिल थे विनौत खना, मिनाक्शी, शिशादरी, माजवी और अनीता, राज और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म हिट करार दी गई थी 29 में 1987 को रिलीज होने वाली मूवी मुकदर का फैसला फिल्म को डारी किया था प्राकाश मेरा ने और फिल्म की लीड गास में शामिल थे राज कुमार, राकी, राज वेबर और मिनाक्शी, शिशादरी, और कलेक्शन के हिसाब से मुकदर का फैसला एक फैसला फिल्म करार दी गई थी 12 जू 1987 को रिलीज होने वाली मूवी परीवार, फिल्म को डारी किया था शिशी लाल के नईयर ने और फिल्म की लीड गास में शामिल थे मिसिश चगरवती, मिनाक्शी, शिशादरी, अरुना, इरानी और इस फिल्म का वज़र था 1 करोड 20 लेक्स, इंडिय में कलेक्शन वाए 2 करोड 50 लेक्स, और फिल्म के वर्ड वार कलेक्शन थे 4 करोड 90 लेक्स, और कलेक्शन के हिसाब से परिवार एक हिट फिल्म करार दी गई थी 27 वर्वरी 1987 को रिलीज होने वाली मुवी इनाम 10,000, फिल्म को डारिक किया था जियोतन गोयल ने और इंटी लीड गास में शामिल थे संजिदत, मिनाक्शी, शिशादरी और अम्रेश पूरी, फिल्म का वज़र था 1 करोड 80 लेक्स, इंडिय में कलेक्शन हुए 4 करोड 50 ले मिनाक्शी, शिशादरी और निरुपार रॉय और कलेक्शन के हिसाब से फिल्म फ्लॉप करार दी गई थी 12 फर्वरी 1988 को रिलीज होने वाली मूवी शेहन शाह, उस उनको डारिक के था टीनू, आनन्द नेओ फिल्म की लीड गात में शामिल थे, आमिता बचन, मिनाक्शी, शिशादरी, अम्रेश, पूरी वज़र शामिल थे, फिल्म का वज़र था 2 करोड 20 लेक्स, इंडिय में कल पर कलेक्शन वे 12 करोड और कलेक्शन के हिसाफ से शेहन शाह, एक सुपर हिट फिल्म करार दी गई थी, जियार आगस 1988 को रिलीज होने वाली मूवी वीजे, इस फिल्म का डारिक के था यस चोपडा ने, और फिल्म की लीड कास में शामिल थे, राजेश चनना, हीमावालनी रिशी कपूर, अनिल कपूर, मीनाक्षी, शिशादरी, राज बबर और कलेक्शन के हिसाफ से वीजे एक हिट फिल्म करार दी गई थी, 23 दिसम्बर 1988 को रिलीज होने वाली मूवी गंगा, जमना, सरस्वती, इस फिल्म का डारिक के था मन मोहन डिसाई ने, और इनकी लीड क लीड कास में शामिल थे अमीता वचन, मित्युन चगरवती, जयाब रादा, मीनाक्षी, शिशादरी और अव्रेश पूरी, फिल्म का गजट था एट करोड, इंडिय में कलेक्शन होए त्री करोड फाइफ प्लेक्शन होए फाइफ करोड, और कलेक्शन के हिसाब से गंग 1988 को रिलीज होने वाली मूवी इन्तिकाम, इस फिल्म को डारिक केता राजकुमार कोहली ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे सनी देवल, अनील कपूर, मिनाक्षी, शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से इन्तिकाम एक फिल्म करा दी गई थी 19 जनुरी 1989 को रिलीज होने वाली मूवी सच्चाई का बोल बाला, इस फिल्म को डारिक केता देव आनन ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे देव आनन, जेकी शिरोब, मिनाक्षी, शिशादरी, और प्रेम चोपड़ा और हिमा मानली और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल 26 में 1989 को रिलीज होने वाली मूवी बड़े गर की बेटी, फिल्म को डारिक केता काल पतारू ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे रिजी कपूर, शेमी कपूर, मिनाक्षी, शिशादरी, और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म भी एवरिज करार दी गई थी 11 आगस 1989 को रिलीज होने वाली मूवी तूफान, इस फिल्म का डारिक केता केतन डिसाही ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे अमिता वचन, मिनाक्षी, शिशादरी, अमरिता सिंग, और फारूक शेक, और इस फिल्म का वज़ाप था 4 करोड 20 लेक्स, इंडिय में कलेक 8 करोड और कलेक्शन के हिसाब से तूफान, एक रार्विश फिल्म करा दी गई थी 15 सितमबर 1989 को रिलीज होने वाली मूवी आख से खेलेंगे फिल्म को डार्विट किया था बासकर, शेटी ने और फिल्की लीड़ दास में शामिल थे, जेतिंदर, अनिल कपूर, मिनाक्षी, शिशादरी, कीमी काटकर शामिल थे और कलेक्शन के हिसाब से फिल्म फ्लॉप करा दी गई थी 1989 को रिलीज होने वाली मूवी नाचे नागिन गली गली, इस फिल्म को डार्विट किया था मोहन जी परासाद में और फिल्म की लीड़ कास में शामिल थे, नितेश, बादवाज, और मिनाक्षी, शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म फ्लॉप करा दी गई थी 5 माई 1989 को रिलीज होने वाली मूवी महा देव, इस फिल्म को डारिक कियता राज इन सिपी ने और फिल्म की लीड़ कास में शामिल थे, विनोत खन्ना, राज बबर, मिनाक्षी, शिशादरी और सोनो वालिया और कलेक्शन के हिसाब से महा देव एक हिट फिल्म करा दी गई 26 जन्वरी 1990 को रिलीज होने वाली मूवी आवार्गी, इस फिल्म को डारिक कियता मैजबट सहाब ने फिल्म की लीड़ कास में शामिल थे, अनिल कपूर, गोविंदा, मिनाक्षी, शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से आवार्गी भी फिल्म करा दी गई थी 20 मार्च 1990 को रिलीज होने वाली मूवी शानदार, इस फिल्म को डारिक कियता विनोथ दिवान ने और फिल्म की लीड़ कास में शामिल थे, मिनाक्षी, शिशादरी, जुही, चावला और सुमिच सेगल और कलेक्शन के हिसाब से शाब से शानदार भी एक फिल्म करा दी कलेक्शन में 9 करोड 50 लेक्श और कलेक्शन के हिसाब से गायल एक ब्लागवस्टर फिल्म करा दी गई थी पांच जुलाई 1990 को रिलीज होने वाली मूवी जुर्म इस फिल्म को डारिक किया था महईश बट साब ने और इनक्षी, शिशादरी, संगीदा, बिजिलानी और शाफी, इनामदार और कलेक्शन के हिसाब से जुर्म एक फिल्म करा दी गई थी 10 अगस 1990 को रिलीज होने वाली मूवी अंबा इस फिल्म को डारिक किया था महँन कुमार ने और फिल्म की लीड़ गास में शामिल आनील कबो मिनाक्षी, शिशादरी और शाबाना अजमी और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म इजास्टर करा दी गई थी 1990 को रिलीज होने वाली मूवी तडप इस फिल्म को डारेक किया था सोहन लाल कुवर ने और फिल्म की लीरदास में शामिल दे नाना पाटे का चुंगी पांडे और मिनाची शिशादरी और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म फ्लॉप करा दी गई थी 2 मार्च 1990 को रिलीज होने वाली मूवी प्यार का कर्स फिल्म को डारेक किया था के भपईया ने और फिल्म की लीरदास में शामिल दे मितुंचकरवदी मिनाची शिशादरी धर्मेंदर और शक्ति कपूर और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म फ्लॉप करार दी गई थी 8 नॉमबर 1991 को रिलीज होने वाली मूवी अकेला इस फिल्म को डारेक किया था रमेज सिदी ने और फिल्म की लीरदास में शामिल दे अमीता बजन, अमरिता सिंद, जेगी श्रोप, मिनाची शिशादरी और अधितिया पंचोली फिल्म का वैजर था 3 करोर 40 लेक्स, इंडिया में केलेक्शन हुए 3 करोर और फिल्म के वालवाड कलेक्शन थे 5 करोर और कलेक्शन के हिसाब से अकेला एक फ्लॉप फिल्म करार दी गई थी जनवरी 1991 को अर्लीज होने वाली मूवी घर परिवार, फिल्म को डारिक गयता मोहन जी प्रसाद ने और फिल्म की लीड़तास में शामिलते राजेश खन्ना, रिशी कपूर, मिनाची शिशादरी और मौस्मीच चेडर जी और कलेक्शन के हिसाब से घर बरिवार एक हिट फिल्म करा दी गई थी 10 जुला 1992 को रिलीज होने वाली मूवी आज का गुंडा राज, इस उनको डारिक किया था रवी, राजा, पेंडी, सिटी ने और फिल्म की लीड़ कास में शामिल दे चिरिम जी जी वी, मिनाची शिशादरी, शरत सेषेना और राज गबर, और इस उनका वज़ट था 2 करोर 50 लेक्स, इंडिया में कलेक्शन में 3 करो 5 लेक्स, और वर्लवार्ड कलेक्शन थे 5 करोर, और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म एवरिज करा दी गई थी, 31 जुल 1992 को रिलीज होने वाली मूवी हम शगल, इस उनको डारिक किया था काल पतारू ने और फिल्म की लीड़ कास म शामिल थे जेतिंदर, मिनाच्छी, शिशादरी और सदार शिव अमरबारकर, और कलेक्शन के हिसाब से ये फिल्म डिजास्टर करार दी गई थी, 24 जुलाई 1992 को रिलीज होने वाली मूवी पुलिस और मुजरिम, इस फिल्म को डारिक किया था केसी वुकाडिया ने और फि 26 मार्च 1993 को रिलीज होने वाली मूवी शत्रिया, इस फिल्म को डारिक केता जेपी दता ने और फिल्म की लीज गास में सुनीलर, धर्मिनर, विनोत, खना, सनी देवल, संजेदर, जिनाक्षी, रवीना, टेंडन, और देविया भारती शामिल थे, फिल्म का वज़ता 4 25 लेक्स और कलेक्शन के हिसाब से शत्रिया, एक एवरिशन करा दी गई थी, 30 अपरेल 1993 को रिलीज होने वाली मूवी दामीने, इस फिल्म को डारिक केता राज कुमार संतोशी ने और फिल्म की लीड गास में शामिल थे, मिनाक्षी, शिशादरी, रिशी कपूर, सनी देव 25 लेक्स और कलेक्शन के हिसाब से दामेनी इस फिल्म करा दी गई थी, 2 जुलाई 1993 को रिलीज होने वाली मूवी बड़ी बेहन, इस फिल्म को डारिक किया था काल बतारू ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे, राजबबर, मिनाची, शिशादरी, असरानी वगरा शाम और कलेक्शन के हिसाब से फिल्म करा दी गई थी, 3 सितमबर 1993 को रिलीज होने वाली मूवी आदनी खिलोना है, इस फिल्म को डारिक के था, जे ओम प्रकाश ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे, जैतिंदर, गोविंदा, मिनाक्षी, और रिना रॉय और कलेक्शन के हि और कलेक्शन के हिसाब से फिल्म भी फ्लॉप करा दी गई थी, आठ नॉमबर 1996 को रिलीज होने वाली मूवी घातक, इस फिल्म को डारिक की था, राजकुमार संतोशी ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे, सनी देवल, मिनाक्षी, शिशादरी, डेनी और अम्रेश पूरी, फिल्म का वज़ता 6 करोड 25 लेक्स, इंडिय में कलेक्शन को रिलीज होने वाली मूवी घायल वन्स अगें, इस फिल्म को डारिक की था, सनी देवल ने और फिल्म की लीड कास में शामिल थे, सनी देवल, ओम पूरी, शिव पटेल वगयरा शामिल थे और इस फिल्म में मिनाक्षी, शिशादरी गे, घायल जो के 90's में रिलीज होई थी, उस फिल्म के फूटिज यूज किये गए थे, इस फिल्म में उनने एक्टिंग तो नहीं की थी, लेकिन उन फूटिज की वज़ए से इस फिल्म में उनकी गैस्ट अपेरिंस होई थी, फिल्म का वज़यार था 50 करोर, इंडिया में कलेक्शन में 35 करोर, 70 लेक्स और वर मुवीज में आपकी फेवरिट कौन कौन सी मुवीज है, कॉमेंट सेक्शन में अपनी फेवरिट मुवीज के नाम मेंचन करना न पूलेगा, और आने वाले वीडियो में आपकिन किन सुपर हिट एक्टर, डाडेक्टर या ब्रोडूसर के ओपर वीडियो देखना चाते है उनके नाम मेंचन कीजिए, मैं उनके ओपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा तो व्रेंड ये था हमारा आज का वीडियो, अगर हमारी आज की कोशिश आप वीवर्स को पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या इस चैनल को अभी तक आप वीवर्स ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फॉरन से पेशतर इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही इस बेल आईकोन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताके नई आने वाली वीडिय इस बिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके हमारा आज का वीडियो देखने का आप सब वीवर्स का बहुत बहुत शुक्रिया